आजकल NDA और आरएलडी की जोर शोर से चर्चाएं होने लगी है। लोकसभा चुनाव सर पर हैं और कल तक विपक्ष में दिखाई देने वाले जयंत चौधरी ने india को झटका देते हुए NDA के सहारे आरएलडी को फायदा पहुंचाने का मन बना लिया। अब हर तरफ सवाल यही उठ रहा है कि जयंत चौधरी का अचानक हृदय परिवर्तन आखिर कैसे और क्यों हो गया? ऐसी कौन सी वजह या फिर मजबूरी रही जो अपनों को छोड़ करके गैरों को अपना उन्हें बनाना पड़ गया? हालांकि राजनीति में कौन अपना है और कौन पराया है, ये कहना तो बहुत मुश्किल है। दरअसल भारतीय जनता पार्टी 2024 लोकसभा चुनाव से पहले NDA गठबंधन का विस्तार करने में जुटी हुई है और बिहार में जेडीयू की NDA में वापसी हो चुकी। वहीं आंध्र प्रदेश में तेलुगु देशम पार्टी और पंजाब में अकाली दल के साथ में भाजपा का गठबंधन हो सकता है। यूपी में आरएलडी का NDA में आना लगभग लगभग तय हो गया। हालांकि इसका आधिकारिक ऐलान अभी बाकी है, लेकिन कयास लगाए जा रहे हैं और आरएलडी को अपने साथ में जोड़कर bjp पश्चिमी यूपी के 18 फीसदी जाट वोटों को साधने की कोशिश कर रही है। पश्चिमी यूपी में जाट समुदाय के बीच में जयंत चौधरी की पकड़ बहुत अच्छी है और यहां पर लोकसभा की 27 सीटों में से 2019 में bjp ने 19 सीटें जीत ली थी। वहीं पर सपा की बात करें तो सपा को चार और बसपा को चार सीटें मिली थी, यानी दोनों को चार चार सीटें हासिल हुई थी। आरएलडी कोई सीट नहीं जीत पाई थी। इससे पहले की अगर बात करें तो 2014 में भी आठ सीटों पर चुनाव लड़ने के बावजूद जयंत चौधरी का पार्टी का खाता नहीं खुला था। वहीं पर congress, बसपा और सपा के साथ में गठबंधन कर चुके हैं, लेकिन कोई भी सीट नहीं जीत पाए। इसी वजह से उन्हें इस बार भाजपा का दामन थामने के बारे में सोचना पड़ रहा है। इसके अलावा अखिलेश यादव के साथ में सीट शेयरिंग को लेकर के हुए विवाद में भी इसमें अहम भूमिका निभाई है। 2019 की बात कर लें तो NDA ने यूपी की 80 में से चौरासी सीटें अपने नाम की थी। इनमें से बासठ bjp और दो अपना दल के खाते में चली गई थी। 2014 में NDA को तिहत्तर सीटें मिली थी, इनमें से bjp की इकहत्तर सीटें थी। अब भाजपा की कोशिश NDA की सीटें बढ़ाने की है और यही वजह है, यही वजह मानी जा रही है कि पार्टी रालोद को अपने साथ लाने की कोशिश कर रही है, अपने साथ ला रही है।